हेलो दोस्तों, जय हिंद। DIAMOND ACADEMY ATRAULIYA AZAMGARH के YouTube चैनल पे मैं आप सभी का तहे दिल से स्वागत, वंदन एवं अभिनंदन करती हूँ। तो दोस्तों, जो हमारा हमने पहले जो है भारत का संवैधानिक विकास, हमारे भारत का संवैधानिक विकास के बारे में पहले वाले वीडियो में हमने यह जाना था कि हमारे भारत का संविधान विकास कैसे कैसे हुआ और किस एक्ट के द्वारा हुआ, इन सब के बारे में हमने चर्चा किया था। अब आइए पार्ट टू में जो है उनके बारे में चर्चा करते हैं। तो आइए देखते हैं, इंग्लिश मिशनरियों को भारत में कार्य करने की अनुमति दी गई। इंग्लिश मिशनरियों को हमारे भारत में काम करने की अनुमति दी गई तो किस एक्ट के द्वारा? तो 1813 एक्ट के द्वारा। 1813 एक्ट के द्वारा जो है इंग्लिश मिशनरियों को हमारे भारत में कार्य करने की अनुमति दी गई। बंगाल के गवर्नर जनरल को संपूर्ण भारत का गवर्नर जनरल बना दिया गया। तो कब बना दिया गया था? तो 1833 के चार्टर एक्ट द्वारा। 1833 के चार्टर एक्ट द्वारा जो बंगाल के गवर्नर जनरल को संपूर्ण भारत का गवर्नर जनरल बना दिया गया। भारत का प्रथम गवर्नर जनरल बना। हमारे भारत का प्रथम गवर्नर जनरल कौन बना? तो लॉर्ड विलियम बेंटिंक ने बना। लॉर्ड विलियम बेंटिंक यह हमारे भारत का प्रथम गवर्नर बने। भारतीय प्रशासन का केंद्रीयकरण एवं गवर्नर जनरल के परिषद को कानून बनाने का अधिकार दिया गया। तो किस एक्ट के द्वारा दिया गया? तो 1833 के चार्टर एक्ट द्वारा। 1833 के चार्टर एक्ट द्वारा जो केंद्रीय एवं गवर्नर जनरल के परिषद को कानून बनाने का अधिकार दिया गया। भारत में 1834 में प्रथम विधि आयोग का गठन किया गया। तो कब किया गया? हमारे भारत में 1834 में प्रथम विधि आयोग का गठन किया गया था। कब किया गया था? किस एक्ट के द्वारा? तो 1833 चार्टर एक्ट द्वारा। यहाँ पर भी देखिए 1833 के चार्टर एक्ट द्वारा ही हमारे भारत में 1834 में प्रथम विधि आयोग का गठन किया गया है। प्रथम विधि आयोग का अध्यक्ष नियुक्त किया गया। प्रथम विधि आयोग का अध्यक्ष नियुक्त किया गया तो लॉर्ड मैकाले इंग्लैंड के वकील भी थे, लॉर्ड मैकाले। भारत में दास प्रथा को समाप्त किया गया। हमारे भारत में दास प्रथा को समाप्त कब किया गया? जो है 1843 में। 1843 में एलन वरो ने चार्टर एक्ट 1833 के तहत हमारे भारत में दास प्रथा को समाप्त कब किया गया? तो 1843 में एलन वरो ने चार्टर एक्ट 1833 के तहत समाप्त किया। भारत में पहली बार योग्यता के आधार पर नियुक्ति का प्रावधान किया गया। हमारे भारत में पहली बार योग्यता के आधार पर नियुक्ति का प्रावधान किया गया तो किस चार्टर एक्ट के द्वारा? तो देखिए चार्टर एक्ट 1833 में ही जो है अठारह चार्टर एक्ट 1833 में ही हमारे भारत में पहली बार योग्यता के आधार पर नियुक्त का प्रावधान भी किया गया था।
भारत में पहली बार प्रतियोगी परीक्षा के आधार पर महत्वपूर्ण पदों को भरने की व्यवस्था की गई। देखिए यहाँ पर एक बार फिर से क्वेश्चन को देख लेते हैं। भारत में पहली बार प्रतियोगी परीक्षा के आधार पर महत्वपूर्ण पदों को भरने की व्यवस्था की गई तो चार्टर एक्ट अठारह सौ तिरपन के तहत, चार्टर एक्ट अठारह सौ तिरपन के तहत जो पदों को भरने की व्यवस्था की गई। भारत में सिविल भारत में सिविल सेवकों की भर्ती का चयन हेतु खुली प्रतियोगिता का शुभारंभ किया गया तो चार्टर एक्ट अठारह सौ तिरपन के तहत। यहाँ पर भी देखिए चार्टर एक्ट अठारह सौ तिरपन के तहत ही भारत में सिविल सेवकों की भर्ती का चयन हेतु खुली प्रतियोगिता का शुभारंभ किया गया। भारत में खुली प्रतियोगिता शुरू करने का श्रेय किसको दिया जाता है? भारत में खुली प्रतियोगिता शुरू करने का श्रेय किसको दिया जाता है? तो लॉर्ड डलहौजी को दिया जाता है। लॉर्ड लॉर्ड डलहौजी को दिया जाता है। बोर्ड ऑफ डायरेक्टरों की संख्या 24 से हटाकर, बोर्ड ऑफ डायरेक्टरों की संख्या 24 से हटाकर जो 18 की गई अठारह सौ तिरपन एक्ट द्वारा। यहाँ पर भी देखिए अठारह सौ तिरपन के एक्ट के तहत ही बोर्ड ऑफ डायरेक्टरों की संख्या 24 से हटा कर 18 की गई। भारत का शासन कंपनी से लेकर ब्रिटिश क्राउन के हाथों में सौंपा दिया गया। हमारे भारत का जो है जो शासन कंपनी से लेकर ब्रिटिश क्राउन के हाथों में सौंपा दिया गया, सौंप दिया गया तो भारत शासन अधिनियम अठारह सौ अट्ठावन के द्वारा, भारत शासन अधिनियम अठारह सौ अट्ठावन के द्वारा। गवर्नर जनरल के पद नाम को, गवर्नर जनरल के पद नाम को बदलकर वायसराय कर दिया गया। तो यहाँ पर भी देखिए भारत शासन अधिनियम अठारह सौ अट्ठावन के द्वारा ही गवर्नर जनरल के पद नाम को बदल कर वायसराय कर दिया गया तो भारत शासन अधिनियम अठारह सौ अट्ठावन के द्वारा ही। भारत के प्रथम वायसराय, यहाँ पर देखिए भारत के प्रथम वायसराय तथा अंतिम गवर्नर जनरल हुए, प्रथम और अंतिम गवर्नर जनरल तो लॉर्ड कैनिंग ही हुए थे। प्रथम और अंतिम जो है गवर्नर जनरल लॉर्ड कैनिंग ही थे। बोर्ड ऑफ कंट्रोल और board of director, board of control और बोर्ड ऑफ डायरेक्टर को समाप्त कर भारत के राज्य सचिव पद का सृजन किया गया तो भारत शासन अधिनियम अठारह सौ अट्ठावन के द्वारा ही। जो देखिए भारत शासन अधिनियम अठारह सौ अट्ठावन के द्वारा ही बोर्ड ऑफ कंट्रोल और बोर्ड ऑफ डायरेक्टर को समाप्त का कर भारत के राज्य सचिव पद का सृजन किया गया? तो यहाँ पर देखिए भारत शासन अधिनियम अठारह सौ अट्ठावन के द्वारा। दोस्तों हमारा जो है भारतीय भारत का जो संवैधानिक विकास का कैसे कैसे हमने पार्ट टू में बताया, आप लोग कमेंट करके जरूर बताइए कि हमारा बताया तरीका कैसा लगता है, हमारा नॉलेज कैसा लगता है, आप लोग कमेंट करके जरूर बताइए। मिलते हैं फिर इसके नेक्स्ट पार्ट में, तब तक के लिए जय हिंद।